मैं एक महिने से रोज पचास रुपे की दवाई ले रहा हूँ पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब कोई बात नहीं कल से मैं तुमें चालिस रुपे की दवाई दूँगा दस रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डाक्टर साब एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मोशन लगनी वाली दवाई क्यों देगी वह इसलिए तुँ अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डाक्टर साब मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साप? तुम रोज सुबह दो ही रोटियां खाया करो ठीक है पर एक बात बता दो डाक्टर साप ये दो रोटियां खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो, चल रोटियों को छोड़ो स्वस्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ तुम रोज कितनी देर खेलते हो जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो बड़े मूर रखो यार तुम तो पागल हो गए हो कैसे हुए मैंने एक विद्वा से शादी की उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई मगर मैं उसकी नानी का शोहर था इसलिए वह मेरी 89 भी हुई इसी तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया और, अबय चुपकर, मुझे भी पागल गरेगा क्या लो, यह में दवाही लिखता हूं ड़ाक्टर साब, दवाही जरूर लिखो लेकिन कडवी मत लिखना आरे चुपकर बट ड़ाक्टर साब, दवाही जरूर लिखदो पर कडवी मत लिखना रमत तरीखातर एक किलो जलेबी लिखते हूँ बैट जा जादा मत बोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लिखता हूँ मनना तो लूट लिया और तू भी लूट ले